हेलो स्टूडेंट्स, मैं अंकिता आपकी इंग्लिश एजुकेटर स्वागत करती हूँ आपका Magnet Brains हिंदी पर, जो आपके लिए लेकर आता है हाई क्वालिटी एजुकेशन के साथ साथ बहुत सारे टॉप कोर्सेज। और क्लास सेवन से क्लास ट्वेल्व तक के लिए ये सभी कोर्सेज जो हैं वो अवेलेबल हैं एकदम फ्री ऑफ कॉस्ट, यानी स्टूडेंट्स आपको इसके लिए कुछ भी पे नहीं करना पड़ रहा है। और सीबीएसई बोर्ड हो या यूपी, एमपी, बिहार बोर्ड्स हो, ये सारे ही बोर्ड्स आप लोगों के लिए अवेलेबल हैं यहाँ पे। और अगेन फ्री ऑफ कॉस्ट, यानी आपको कुछ भी पे नहीं करना पड़ रहा है। इसके अलावा ई बुक्स और ई नोट्स अगर आपको चाहिए तो उनके लिंक्स आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएंगे, आप वहां चेक कर सकते हैं। अब बढ़ते हैं हमारे आज के टॉपिक पे और हम कवर करने वाले हैं आपकी beehive की बुक का जो poem है on killing a tree. आज हम करने वाले हैं इसी poem के extract based questions. तो चलिए स्टूडेंट्स वीडियो जल्दी से स्टार्ट करते हैं। सबसे पहला एक्सट्रैक्ट है, It takes much time to kill a tree. Not a single jab of the knife will do it. It has grown slowly, consuming the earth, rising out of it, feeding upon its crust, absorbing years of sunlight, air, water, and out of its leprous hide, sprouting leaves. तो स्टूडेंट्स, इस एक्सट्रैक्ट, ये सबसे पहला एक्सट्रैक्ट है इस poem का, और इसके अंदर क्या समझाया गया है यही पूरा डिटेल में एक्सप्लेन किया गया है इसके बारे में कि किस तरीके से एक पेड़ को काटना, अ, उसको इतना आसान नहीं है उसे मारना कि थोड़ा सा हम अगर उसको मारें या थोड़ा हल्का फुल्का काटा पीटी अगर उसके साथ करें तो वो म-, नहीं मरेगा, उसका कुछ नहीं बिगड़ेगा, उससे हल्की सी कुछ चोट लग जाएंगी, थोड़ा सा चोटिल हो जाएगा वो, लेकिन वो जो घाव हैं वो आसानी से भर जाएंगे क्योंकि एक बहुत ही मजबूत और बहुत पुराना पेड़ है जो अच्छा खासा और स्ट्रॉन्ग है। तो एक दो जैब से या एक दो वार से उसका कुछ नहीं बिगड़ेगा। अगर कुछ हो सकता है तो तभी जब आप उसे जान से मार दें। तो इस देखते हैं इस पर क्या क्वेश्चंस बने हैं। Identify the poetic device in the first line of the poem, यानी इसकी जो फर्स्ट लाइन है इस poem की, it takes much time to kill a tree, not a simple jab of the knife will do it, इसके अंदर कौन सी पोएटिक डिवाइस यूज हुई है? स्टूडेंट्स इसे कहा जाएगा consonance. Prominence of T sound is used in the first line of the poem. It takes much time to kill a tree. अब देखिए, it takes much time to kill a tree, ये है कॉन्सोनेंस। अब स्टूडेंट्स जो मैंने पोएटिक डिवाइसेस आपको करवाई थी उसमें मैंने कॉन्सोनेंस जो है उस पोएटिक डिवाइस को कवर नहीं किया था। उसका रीज़न ये है कि जो भी मेन या एक, एक जो poem होती है उसमें बहुत सारी पोएटिक डिवाइसेस होती हैं, हम उसी को ही कवर करवाते हैं जो मेन होती हैं, जो जैसे कीवर्ड्स होती है होते हैं उसी तरह से जो मेन, जो पोएटिक डिवाइसेस होती हैं उसी को ही कवर करना और समझना ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है ताकि हमें उसका जो मीनिंग है वो समझ में आए प्रॉपर, ठीक है। अदरवाइज़ अगर आप हर लाइन में देखेंगे तो कोई ना कोई पोएटिक डिवाइस ज़रूर मिलेगी। तो आप ये बिल्कुल ना सोचें कि कॉन्सोनेंस तो हमने पढ़ा ही नहीं, नहीं ऐसा नहीं है। इसीलिए मैंने आपके लिए इस, ये कन्फ्यूजन दूर करने के लिए स्पेशली मैंने ये क्वेश्चन आपके लिए लेकर आया है इस फर्स्ट ग्रुप, अ, फर्स्ट एक्सट्रैक्ट में ही। ये एक की पोएटिक डिवाइस नहीं है। यहाँ मैं लिख दूं कि पोएटिक डिवाइस नहीं है, ठीक है। तो इसलिए कभी भी कंफ्यूज होने की ज़रूरत नहीं है कि क्यों हमने वहाँ इसको कवर नहीं किया। I hope ये आपको बात क्लियर हो गई है। बट यहाँ पर आपको ये बताया गया है कि जो ट का साउंड है, T T T T and T, ये प्रोमिनेंट है इस फर्स्ट लाइन में, इसलिए हम इसे कॉन्सोनेंस कहेंगे और ये एक पोएटिक डिवाइस है जो इसमें यूज़ हुई है। All right, I hope students ये आपको यहाँ तक क्लियर है। It takes much time to kill a tree, T T T T T. Alright, चलिए आगे बढ़ते हैं और दूसरा क्वेश्चन है, can a few blows from an axe kill a tree? Few blows का मतलब ये है कि दो तीन बार अगर हम उसे मारें, यानी ब्लोज का मतलब है मारने से है यहाँ पे कि अगर उस मारें पेड़ को तो क्या उससे जो पेड़ है वो मर जाएगा। यहाँ किससे मार रहे हैं? एक्स, यानी कुल्हाड़ी से मार रहे हैं। और आंसर है no, a few blows from an axe can, from an axe can not kill a tree, it takes much more than that to kill a tree. I hope students ये बहुत ईजी आंसर है, आपको क्लियर हो गया होगा कि आसानी से इस एक दो बार मारेंगे तो उससे बिल्कुल भी उस पेड़ को कुछ भी नहीं होने वाला है। क्या होगा, सिर्फ होगा ये कि जिस तरीके से इसको मारा जा रहा है, जिस तरीके से उसी तरीके से, जिस तरीके से ट्रीज़ को मारा जा रहा है, एक दो बार में नहीं, उसको जब तक जान से नहीं मार दोगे तब तक उस पेड़ के साथ और आ, मतलब वो मरेगा नहीं। I don't know why I just stuck there. Basically जैसे ही हम आ, एक या दो बार के वार से पेड़ नहीं मरता, अगर उसे जान से मारना है तो हमें उसकी जड़ें उखाड़नी होती हैं। इस एक्सट्रैक्ट के अंदर जड़ों की बात नहीं की गई है, सिर्फ इतना बताया गया है कि एक दो बार से पेड़ का कुछ नहीं बिगड़ता है, ठीक है। हमें उससे भी कहीं ज़्यादा कुछ करना पड़ेगा अगर हम एक पेड़ को मारना चाहते हैं तो। ये है इसका सही एक्सप्लेनेशन। I am sorry, मैं पहले अटक गई थी एकदम एक शब्द पर आकर, बिल्कुल, अ, एक अटकन हो गई थी गले में तो मैं बोल ही नहीं पाई। होपफुली आपको क्लियर है। अभी बढ़ते हैं अपने अगले क्वेश्चन की ओर। How does a tree gain its strength? एक पेड़ को स्ट्रेंथ कैसे मिलती है? अर्थ से, सनलाइट, एयर, वाटर, इन्हीं सबसे मिलती है क्योंकि यही उसकी खुराक है। A tree draws its strength from the earth's crust by absorbing the sunlight, air and water. यही है इसकी खुराक और इसी से ही ये पेड़, पेड़ जो है पनपता है।
Where do the leaves come from? Leaves कहाँ से आती हैं? ग्राउंड के पास से। Leaves sprout from the bark of the tree. जो बार्क होता है, तना है, वहाँ से, जहाँ से आप काट दोगे वहाँ से पनप उठेंगी। क्लोज टू द ग्राउंड होती है, मतलब, अ, ग्राउंड के पास से। तो यही है इसका सही आंसर, राइट। बहुत ही, बहुत ही ईजी और सिंपल से क्वेश्चंस हैं स्टूडेंट्स, बट सिर्फ इनको ध्यान से देखने की, अ, ज़रूरत है। इतना ज़्यादा, अ, अच्छा, कई बार ऐसा होता है कि हम जब कोई क्वेश्चन पढ़ रहे हैं, जैसे अभी ये चैप्टर पढ़ रहे हैं या अभी हम ये जो poem पढ़ रहे हैं, तो हर क्वेश्चन हमें पता है कि इस poem से रिलेटेड है, तो हमारे लिए कहीं ना कहीं सोचना आसान हो जाता है कि अच्छा इससे रिलेटेड इस पोर्शन से ये आंसर लिखना है हमको। लेकिन जैस जब एग्जाम में आता है तो एग्जाम में तो पूरे सिलेबस से आपके पास क्वेश्चंस होते हैं, तो ये सोचना मुश्किल होता है कि कहाँ से क्या क्वेश्चन किस तरीके से बन गया, ठीक है। इसीलिए यहाँ पर ऐसे में आपको कन्फ्यूजन नहीं क्रिएट होने देना है दिमाग में, हमें आसानी से ही उसको आंसर देना है, क्योंकि इसी कन्फ्यूजन के चक्कर में बहुत ही बेसिक आंसर्स भी होते हैं ना, वो भी हम गलत कराते हैं, बहुत गलत करते हैं इसमें, तो वो हमें कंफ्यूज नहीं होना। और ये तो बिल्कुल नहीं सोचना अरे ये तो बहुत ईजी हो जाएगा, नो, किसी को भी लाइटली नहीं लेना है, चाहे कोई भी चैप्टर हो, poem हो, कोई भी सब्जेक्ट हो, उसको लाइटली नहीं लेना है। ऑलराइट, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन जो है हमारा नेक्स्ट एक्सट्रैक्ट है। So hack and chop, but this alone won't do it. Not so much pain will do it. The bleeding bark will heal and from close to the ground will rise curled green twigs, miniature boughs, which if unchecked will expand again to former size. अब यहाँ स्टूडेंट्स क्या आ रहा है कि अब और उसे मारिए और उस पर प्रहार कीजिए, लेकिन इतने से भी, से भी कुछ नहीं होगा, बहुत ज़्यादा नुकसान उसको नहीं पहुंचेगा, क्योंकि जो ब्लीडिंग बार्क है वो हील हो जाएगी, ठीक हो जाएगी। ब्लीडिंग बार्क का क्या मतलब है? जो सैप निकलता है, जो चिपचिपा वो पदार्थ होता है, उसके बारे में उसे खून से कंपेयर किया गया है। तो यही बताया गया है कि जो ब्लीडिंग बार्क है वो हील हो जाएगा और नई पत्तियां, नई ट्विग्स, टहनियाँ कहाँ से उगाएंगी? Close to the grounds. Close to the grounds जो है वो इस स्टेंजा में यूज़ हुआ है स्टूडेंट्स, और पुराने स्टेंजा में क्या यूज़ हुआ था? बार्क से पत्तियाँ निकलेगी। तो ये डिफरेंस है, इसे ध्यान रखिए। विल राइज कर्ल्ड ट्विग्स, एकदम घूम, घूम, घूमी हुई जो ग्रीन हरी डालियाँ टहनियाँ हैं वो निकलेंगी, और miniature boughs which if unchecked will expand again to former size, मतलब अगर इनका ध्यान नहीं रखा गया ना तो ये पत्तियाँ डालियाँ, ये जो बाउज है वो फिर से उगेंगे और पहले जितनी साइज़ के हो जाएंगे, पहले जितने ही ज़्यादा बड़े पनप जाएंगे। देखते हैं इन पर क्वेश्चंस क्या बनते हैं। Which poetic device is used in the phrase bleeding bark, and it's something very easy, it's alliteration. ये स्टूडेंट्स MCQ में भी था, ये NCERT solution में भी और यहाँ पर भी है, क्योंकि it's poetic devices में, not in NCERT solutions, poetic devices में ये बहुत इंपॉर्टेंट है। तो alliteration is used in phrase, uh, bleeding bark, ब and ब, ऑल राइट। Uh, सेम साउंड जो है वो रिपीट हो रहा है शब्द के सबसे पहले लेटर्स के अंदर। ऑल राइट, चलिए ये क्लियर है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे बढ़ते हैं जो कि है what happens when a tree is cut down. जब एक ट्री को, पेड़ को काट देते हैं तो क्या होता है?
When a tree is cut down, it, it sprouts green curled twigs which develop into full-sized branches. यानी वहाँ से फिर से नई पत्तियाँ, नई टहनी डाली उगने लग जाती हैं और वो पहले जितनी वो डालियाँ जितनी पहले बड़ी थी वो उतना ही बड़ा झाड़ जंजाल बन जाता है पूरा, ठीक है। तो यहाँ पर ये लिखा जा सकता है। इसके अलावा अगर लॉन्ग क्वेश्चंस में ये आंसर आज लिखना पड़े आपको तो आप और भी चीज़ें लिख सकते हो, जो ब्लीडिंग पोर्शन होता है उसके बारे में डिस्कस कर सकते हो कि वो हील हो सकता हो जाता है और नई पत्तियां निकल आएंगी। ये पूरा स्टैंजा जो है आप एक्सप्लेनेशन में uh, जो है इस्तेमाल कर सकते हैं। होपफुली स्टूडेंट्स यहाँ तक एकदम अच्छे से क्लियर है। ये poem जो है बेसिकली मुश्किल बिल्कुल नहीं है, काफ़ी आसान है, लेकिन होता क्या है हम बहुत आसान चीज़ को ना ज़्यादा ध्यान नहीं देते हैं, स्किप कर देते हैं, तो वो गड़बड़ हो जाता है, ठीक है, वो हमें नहीं करना है। दूसरा एक और चीज़ ध्यान रखनी है वो ये कि आ, ये जो डिटेल्स है ना वो कहीं ना कहीं ऐसी इंपॉर्टेंट डिटेल्स हैं जो हमारी जो रियल लाइफ है उसके साथ कनेक्टेड है, तो हमें उस हिसाब से भी इसको समझ, अगर हम समझेंगे तो हमारे लिए, हमारी पर्सनल ग्रोथ के लिए भी बहुत ही अच्छा होगा। तो डू अंडरस्टैंड दैट, राइट। आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है what happens to the bleeding bark. उस ब्लीडिंग बार्क के साथ क्या होता है? A bleeding bark heals up again and sprouts fresh twigs. जहाँ से कटा है ना, जहाँ से पेड़ को काटा गया है और जहाँ से वो सैप निकल रहा है, जहाँ से जिसे खून से कंपेयर किया गया है, वो फिर से ठीक हो जाएगा, हील हो जाएगा और वहाँ से फिर से नए अंकुर फूटने लगेंगे, फिर से नई पत्तियाँ डालियाँ फिर से वहाँ पर आने लगेंगी, क्योंकि ये जो पेड़ है काफ़ी स्ट्रॉन्ग है और काफ़ी मजबूत है, इतना आसानी से मरने वाला नहीं है। आगे बढ़ते हैं। What does regrowing of a hacked tree indicate? ठीक है, मतलब regrowing of a hacked tree, hacked tree मतलब कटा पिटा जो uh, पेड़ है वो जब फिर से ग्रो होने लगता है, रीग्रो मतलब फिर से जब पनपने लगता है, फिर से पनपने लगता है, तो ये पूरी चीज़ ये फिर से जो पनपने लगता है ये क्या दर्शाती है कि जो पेड़ है फिर से पनप रहा है, क्या दर्शाता है? ये दर्शाता है कि nature is not easily defeated by man, मतलब इंसानों द्वारा इतना आसानी से प्रकृति को नुकसान नहीं पहुंचाया जा सकता है। इतना सरल नहीं है कि हम किसी भी नेचर को ख़त्म कर दें प्रकृति द्वारा, इंसान द्वारा। प्रकृति अपने आप में, कुदरत अपने आप में सबसे बड़ी ताकत होती है, ठीक है, उसमें इतनी क्षमता है कि इंसान द्वारा इतनी आसानी से उसे ख़त्म नहीं किया जा सकता।
और दूसरी बात ये कि इंसान के लिए है ये प्रकृति, ये जित-, जो भी कुछ है वो सब इंसानों के लिए, या सिर्फ इंसानों के लिए नहीं, जो भी जीव धरती पे मौजूद है उन सबके लिए ही वो प्रकृति है। लेकिन नुकसान उसका सिर्फ इंसान कर रहे हैं और कोई नहीं कर रहा। तो जो नुकसान हो रहा है ना, उसका हमें ध्यान रखने की ज़रूरत है कि प्रकृति हमें कितना कुछ देती है, पालती है हमें, और हम उसी का कितना नुकसान कर रहे हैं और धीरे-धीरे कितना उसको अंत के निकट लेकर आ गए हैं। बेसिकली ये समझा जा रहा है, लेकिन ये इतना आसान नहीं है हमारे लिए कि हम, हम उसे हरा दें। दूसरा, अगर हम कहीं ना कहीं प्रकृति को नष्ट भी कर देते हैं ना, तो उसे प्रकृति नहीं हारती, वो हमारी हार है, क्योंकि हम नहीं समझ पाए कि हमारे लिए क्या सही था क्या गलत। ठीक है, आगे बढ़ते हैं students. What do you understand by miniature boughs? मतलब मिनिएचर बाउज का क्या मतलब है? Miniature boughs are new branches that sprout where a tree has been cut or hacked. If left unchecked, they will grow into a massive tree. इसका मतलब है ये वो जो छोटी-छोटी पत्तियां जहाँ से निकलती हैं ना, उसे कहते हैं बाउज। और वो पत्तियां जहाँ से आप एक पेड़ को काट देते हो वहाँ से भी निकलती हैं। और स्टूडेंट्स, जो पेड़ जहाँ से उगा रहता है उसके पास भी अगर आपने देखा होगा छोटी-छोटी पत्तियां ऐसे झाड़ जैसा सा उगा रहता है, उसे भी बाउज ही कहते हैं। ठीक है, और ये जो बाउज जो पेड़ के ऊपर उग रहे हैं ना, वो धीरे बढ़ते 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 क्या होता है, बड़ी ब्रांचेस हो जाती हैं। और अगर इन बढ़ती हुई ब्रांचेस को ध्यान ना दिया गया ना, तो क्या हो जाता है, वो मैसिव ट्री यानी बहुत ही बड़े और विशालकाय, अ, ट्री का वो रूप ले लेते हैं, है ना। तो ये हमें ध्यान देने की ज़रूरत है कि भाई बढ़ ना जाए वो, समय से हमें उनको ख़त्म करना है। गीव पटेल यहाँ पे बेसिकली एक किस्म से, जैसे मैंने पहले भी बताया, कटाक्ष दे रहे हैं, स-, अ, सरकाजम भी है, सटायर कि किस तरीके से, सरकाजम है बेसिकली, नॉट सटायर, सरकाजम है कि किस तरीके से जो है गीव पटेल, अ, इस चीज़ के लिए कह रहे हैं कि हम कितना ज़्यादा नुकसान कर रहे हैं एक प्रकृति का। ठीक है, चलिए स्टूडेंट्स, आई होप यहाँ तक आपको अच्छे से क्लियर है। बढ़ते हैं आगे। ये एक्सट्रैक्ट है हमारा थर्ड एक्सट्रैक्ट, और जो शुरू होता है वो होता है नो शब्द से, और इसे नो आप अपने हमेशा इस तरीके से पढ़िए कि नो, ये एक बहुत ही स्ट्रॉन्ग, अ, रिएक्शन है गीव पटेल का यहाँ पर। No, the root is to be pulled out. इतनी आसानी से नहीं मरेगा ये पेड़, जो जड़ है उससे आपको खींचना पड़ेगा। ठीक है, The root is to be pulled out, out of the anchoring earth. It is to be roped, tied and pulled out, snapped out or pulled out entirely. Out from the earth cave and the strength of the tree exposed. The source, white and red, the most sensitive, hidden for years inside the earth. इसका मतलब ये है स्टूडेंट्स कि आपको अगर ट्री को मारना पड़ेगा छोटी मोटी चोटों से तो उसका कुछ नहीं होगा, वो तो फिर से पनप उठेगा और फिर से पहले जैसा बड़ा पेड़ बन जाएगा। लेकिन आपको उसको मारने के लिए क्या करना पड़ेगा, उसकी जड़ों को उखाड़ना पड़ेगा। और कैसे उखाड़ेंगे? एक बड़ी सी रस्सी से मजबूत से उसको बांधा जाएगा उस पेड़ से और खींच के उसे निकाला जाएगा, ताकि जो जड़ें हैं जो अंदर तक ज़मीन के धसी हुई हैं, वही ज़मीन जिसने इस पेड़ को पनपाया है, वहाँ से इसे जब हम उखाड़ लाएंगे तभी कहीं ना कहीं बात बनेगी कि ये जो पेड़ है वो मरेगा। और फिर उसकी जो स्ट्रेंथ है ना, जो रूट्स हैं जो सदियों से वहाँ पे, जो बहुत सालों से, बहुत समय से ज़मीन में गड़ी हुई हैं, जिसकी वजह से ये इतना बड़ा पनपा है ये पेड़, वो स्ट्रेंथ हमें फिर दिखाई देगी कि किस तरीके से ये जो है पेड़ है पनप रहा था और फिर हम उसे मार पाएंगे। इस पे क्वेश्चंस हैं। What is meant by the phrase anchoring earth? यानी इसका मतलब क्या है एंकरिंग अर्थ का? It means it refers to the tree's root that lie within the earth and act as an anchor for the tree to grow and hold it firmly. इसका मतलब है जो रूट्स है ना, जो फैली हुई है रूट्स ज़मीन के अंदर जो धसी हुई हैं, किस तरीके से रूट्स और जो मिट्टी है एक दूसरे से क्लिंग्ड है, एकदम बंधी हुई है, दे आर बाइंड टुगेदर। किस तरीके से जो न्यूट्रिशन है ज़मीन का वो पौधे को मिल रहा है और किस तरीके से जो ये न्यूट्रिशन की वजह से पौधा पनप रहा है और पनप के पेड़ हो गया है। और ये एक एंकर का काम कर रही है मिट्टी, जो अर्थ है एक पेड़ के लिए एंकर का काम कर रही है, उसे और अच्छे से पनपा रही है, उसे बहुत ही फर्मली स्ट्रांगली उसको जकड़ के पकड़ के रखा है ताकि पेड़ जो है ग्रो होता रहे। आई होप यहाँ भी आपको क्लियर है स्टूडेंट्स, क्योंकि एंकरिंग अर्थ भी मैंने आपको बहुत अच्छे से बहुत डिटेल में एक्सप्लेनेशन के दौरान भी समझाया है और एमसीक्यूज़ में तो और भी अच्छे से डिटेल में एक्सप्लेन किया है, राइट। आगे बढ़ते हैं। Where does the strength of the tree lie? जो एक पेड़ की जो स्ट्रेंथ है वो कहाँ होती है? उसकी जड़ों में। और ये जो जड़ है वो कहाँ पर है? मिट्टी में गहराई तक धसी हुई है। तो यहाँ पर the strength of the tree lies in its roots, यानी जड़ों के अंदर ये हैं और ये धसी हुई है मिट्टी में। और ये किस कलर की होती हैं? वाइट कलर की सी होती हैं, हल्की सी वेट होती हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, how can the root of a tree be destroyed? किस तरीके से उसे डिस्ट्रॉय किया जा सकता है? उसे बांध कर और खींच कर बाहर निकालें। Root is to be pulled out of the earth and expose to the scorching heat, मतलब एकदम झुलसा देने वाली, स्कॉर्चिंग हीट झुलसा देने वाली जो गर्मी होती है, मतलब धूप की जो किरणों में है अगर हम डाल देंगे तो वो सूख ही जाएगा ना, झुलस ही जाएंगी। तो जो खींच कर हम जो रस्सी से बांध के खींच कर और जड़ को खींच कर हम ज़मीन से उखाड़ लेंगे और फिर उसको झुलसती हुई धूप में छोड़ देंगे तो वो ख़त्म हो जाएगी, मर जाएगी।
नेक्स्ट क्वेश्चन है which is the most sensitive part of a tree. Roots ही है और रूट्स में कौन सा जो वाइट और वेट जो हिस्सा होता है, it is the most tender, sensitive and fragile part. Its root is the most sensitive part of a tree. सबसे ज़्यादा फ्रेजाइल होता है, सेंसिटिव होता है और बहुत टेंडर होता है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं students, which part of the tree is wet and white. Basically same ही है लेकिन अलग-अलग तरीके से पूछा जा सकता है। देखिए, the roots of a tree are wet and white. तीन क्वेश्चंस आ गए बैक टू बैक जो कि रूट्स के बारे में ही हैं, बट तीनों अलग तरीके से पूछे गए हैं। तो आपको ये ध्यान रखना है कि किस तरीके से जो है ये इस तरीके के क्वेश्चंस बन जाते हैं ताकि प्रॉपरली आप आंसर्स उनके फ्रेम कर पाओ, ठीक है। आई होप स्टूडेंट्स यहाँ तक आपको एकदम क्लियरली अच्छे से समझ में आ गया है। अब ये है हमारा stanza number fourth. Then the matter of scorching and choking in sun and air, browning, hardening, twisting, withering and then it is done. ये लास्ट स्टेंजा है। इसमें बेसिकली बता रहे हैं कि जिस तरीके से पेड़ को उखाड़ के हम झुलसती धूप में रख देंगे वो सूख जाएगा, हवा और हवा के कारण, धूप और हवा के कारण जो है वो ड्राई हो जाएंगी और फिर क्या होगा, धीरे धीरे ब्राउन होती चली जाएंगी, उसके बाद एकदम सख्त हो जाएंगी, फिर घूम जाएंगी, उनकी शेपलेस हो जाएगी, शेप बिगड़ जाएगी और विदरिंग, विदरिंग मतलब एकदम मुरझा जाएंगी, ठीक है। And then it is done, फिर बस हो गया, ख़त्म है एक पेड़। तो इसका मतलब ये है कि यहाँ आकर पेड़ जो है अपना दम तोड़ देगा। देखते हैं इस पे क्या क्वेश्चंस बनते हैं। What remains to be done to kill a tree after its roots, after its root has been pulled out? ठीक है, अब ट्री को मारने के लिए, मतलब जब रूट्स को जब बाहर खींच कर निकाल देंगे तो क्या बचता है किल को मार, ट्री को किल करने के लिए? जब हम रूट्स ही बाहर खींच कर ले आए तो ट्री तो मर ही जाएगा। ना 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 ना, ये तो सिर्फ एक हिस्सा है इसके मर्डर में, जो सेकंड पार्ट है वो तो अभी तक पूरा हुआ ही नहीं। मान लो अगर किसी ने ट्री को वापस से ज़मीन में गाड़ दिया तो अभी भी वो ज़िंदा है, हो सकता है पनप जाए, है ना। लेकिन यहाँ क्या है, करना क्या है आप लोगों को कि अभी उसे बाहर ही छोड़े रखना है ताकि वो धूप में और हवा के कांटेक्ट में जैसे ही आए वो धीरे धीरे सूखना शुरू हो जाएगा, ड्राई हो जाएगा और फिर मर जाएगा। तो क्या है, the trees has to be dried up after being uprooted, उसको सुखाने की ज़रूरत है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, what dries up the tree, क्या सुखाता है ट्री को? Sun and air, the hot and scorching sun dries up the tree. इसमें आप एयर भी लिख सकते हैं, उससे भी वो ड्राई होता है। What happens to the tree in the sun and dry air?
The tree turns पहले ब्राउन हो जाएगा, then harden, then twists, then withers in sun and dry air. ये सब हो जाएगा उसके साथ, एकदम ख़राब हो जाएगा, सड़ जाएगा, गल जाएगा, सूख जाएगा, एकदम सख्त हो जाएगा और एकदम झाड़ी जैसे जड़ हो जाएंगी जो कभी मॉइस्ट और वेट हुआ करती थी, राइट। चलिए नेक्स्ट है and then it is done. What does it stands for. अब जैसे मैं आपको पोएटिक रिपीटिशन में बताती हूँ, पोएटिक डिवाइसेस की जो रिपीटिशन है उसमें बताती हूँ कि कोई इंपॉर्टेंट पार्ट। अब देखिए यहाँ इट जो है ना, यहाँ पूछा जा रहा है कि ये इट क्या दर्शाता है, है ना, यही बताया गया है कि इट जो है वो क्या दर्शाता है। तो इम्पॉर्टेंट हो गया इस मामले में इट। इस poem में इट नहीं इम्पॉर्टेंट नहीं है, लेकिन इस क्वेश्चन ने इसको इम्पॉर्टेंट बना दिया है basically. And then it is done, तो क्या हो जाएगा उसको, जो किलिंग है ना, means finally the tree will die, यानी बेसिकली जो किलिंग है ना वो हो जाएगी। मतलब हमारा जो मर्डर प्लान किया है ना हमने ट्री का, वो प्लान जो है सक्सेसफुली एग्जीक्यूट हो गया और सक्सेसफुली अकम्प्लिश किया है इस काम को, है ना। कितनी प्राउड की बात है कि एक ट्री को मार गिराया। कोई प्राउड की बात नहीं स्टूडेंट्स, ये किसी भी इंसान के लिए, किसी के लिए भी बिल्कुल भी कोई पॉजिटिव बात नहीं है। It's something very very negative, very against against the very very much against the nature, right. तो यहाँ and then it is done means finally the tree will die, ठीक है। यहाँ इट जो है किलिंग को ही दिखाता है। होपफुली स्टूडेंट्स यहाँ तक आपको अच्छे से समझ में आ गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, find a word in the extract which means the same as the following words. Blazing, torrid, searing. ये ब्लेजिंग, टॉरिड, सियरिंग कौन से शब्द ऐसे poem में यूज़ किए हैं, मतलब इस एक्सट्रैक्ट में, जिसका अर्थ ये सेम है और जो वर्ड्स है वो है स्कॉर्चिंग, ठीक है। ब्लेजिंग, टॉरिड, सियरिंग, ये सब जो है स्कॉर्चिंग है कि एकदम झुलसा देने वाली जो गर्मी होती है, धूप की जो डायरेक्ट किरण पड़ती है, वो है ये बेसिकली। आई होप स्टूडेंट्स यहाँ तक आपको अच्छे से एकदम क्लियर हो चुका है। और यहाँ पर हमारा ये जो extract based questions का जो वीडियो है वो एंड होता है। होपफुली आपको सभी क्वेश्चंस अच्छे से समझ में आए होंगे और उनके आंसर्स और उनके एक्सप्लेनेशंस भी एकदम अच्छे से क्लियर हो गए होंगे। फिर भी किसी किस्म का कोई भी आपको डाउट है तो हमेशा की तरह आप कमेंट सेक्शन में कमेंट कर कर पूछ सकते हैं। इसके अलावा अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो लाइक तो करना ही है स्टूडेंट्स, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर भी करना है इस वीडियो को। और अगर magnet brains हिंदी को सब्सक्राइब नहीं किया है तो अभी और इसी वक्त इसे ज़रूर से ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए, क्योंकि ये आपके लिए लेकर आता है high quality education with all these top courses. अब देखिए cbse जो है वो इंग्लिश और हिंदी दोनों मीडियम्स में आपके लिए अवेलेबल है। इसके अलावा यूपी, एमपी, बिहार बोर्ड ये सब भी आपके लिए अवेलेबल है, राइट। तो यानी क्लास 7 से लेकर क्लास 12 तक के स्टूडेंट्स को फिक्र की कोई बात नहीं है, क्योंकि आपके लिए सारे कोर्सेज अवेलेबल हैं।
और एकदम फ्री ऑफ कॉस्ट, यानी आपको इसके लिए कुछ भी पे करने की ज़रूरत नहीं है, सब कुछ ही आपके लिए फ्री में अवेलेबल है। इसके अलावा अगर आपको ई बुक्स या ई नोट्स चाहिए तो आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक्स दिए गए हैं, आप वहां जाकर चेक कर सकते हैं। और लेटेस्ट अपडेट्स के लिए आप हमें फॉलो कर सकते हैं इंस्टाग्राम, टेलीग्राम, फेसबुक और ट्विटर पे। और आपको ये सभी वीडियोस जो आप देख रहे हैं वो W W W dot magnet brains dot com पर भी ईजीली मिल जाएंगे। इसके अलावा स्टूडेंट्स अपनी तैयारी जो है उसे एकदम पक्की रखिए, मेरे साथ जुड़े रहिए और कभी भी अपनी तैयारी में कोई भी डाउट आ रहा है तो उसे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके पूछने का बिल्कुल भी मिस नहीं करना है आपको। ऑलराइट, तो स्टूडेंट्स अपना ध्यान रखिए, take care, see you soon and thank you so much.